जय हिंद दोस्तों। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे directive principles of state policy की। तो देखिए, directive principles of state policy जो है वो part four of the constitution में आता है। आर्टिकल 36 से लेकर आर्टिकल 51 तक जो है वो डीपीएसपी है। तो डीपीएसपी जो है वो स्टेट के लिए एक गाइडलाइन है, यानी अगर स्टेट जो भी पॉलिसी फॉर्म कर रहा है, अगर स्टेट कोई भी पॉलिसी बनाता है तो वो इन प्रिंसिपल्स को, इन डायरेक्शन को ध्यान में रख के बनाएगा। ठीक है, तो part four of the constitution में है और आर्टिकल 36 से लेके आर्टिकल 51 के बीच में आता है डीपीएसपी। डीपीएसपी का जो आइडिया है वो आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन से बोरो किया गया है। ठीक है, 1937 के आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन से डीपीएसपी का आइडिया बोरो किया गया है और आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन ने इसको स्पेनिश कॉन्स्टिट्यूशन से कॉपी किया था। तो अगर इस जो हमारी स्टेट यानी जो हमारी सरकार है, सरकार जब भी कोई कानून या कोई नियम बनाती है तो उसको डीपीएसपी को ध्यान में रखते हुए ही वो लॉ जो है फॉर्म करना चाहिए। ठीक है, तो स्टेट कोई भी पॉलिसी या कोई भी लॉ लेके आ रही है तो डीपीएसपी को ध्यान में रख के ही उस पॉलिसी को बनाना चाहिए। So we can say that DPSP is the fundamental for governance. DPSP क्या है? गवर्नेंस का एक फंडामेंटल है। और जो डीपीएसपी है वो रिजेंबल करता है इंस्ट्रूमेंट ऑफ इंस्ट्रक्शंस से, यानी जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 में इंस्ट्रूमेंट ऑफ इंस्ट्रक्शंस थे उससे जो है रिजेंबल करता है डीपीएसपी। और डीपीएसपी बात करता है एक वेलफेयर स्टेट के कॉन्सेप्ट की, ना कि एक पुलिस स्टेट के कॉन्सेप्ट की। ठीक है, तो डीपीएसपी जो है वो एक वेलफेयर स्टेट के कॉन्सेप्ट की बात करता है। और डीपीएसपी जो होते हैं वो नॉन जस्टिसिएबल इन नेचर होते हैं। जैसे फंडामेंटल राइट क्या था, वो जस्टिसिएबल था, तो अगर उसका वायलेशन हो रहा होगा तो आप डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं आर्टिकल 32 के अंतर्गत। लेकिन वहीं जो डीपीएसपी है उसके बेसिस पे आप नहीं जा सकते सुप्रीम कोर्ट की हमारे राइट का वायलेशन हो रहा है या हमारे डीपीएसपी का वायलेशन हो रहा है, तो आप सुप्रीम कोर्ट नहीं जा सकते क्योंकि डीपीएसपी जो है वो नॉट जस्टिसिएबल है। अब नॉट जस्टिसिएबल का मतलब ये नहीं है कि इसका कोई मतलब नहीं है। जो हमारे कोर्ट्स हैं, जो हमारे न्यायालय हैं, चाहे हाई कोर्ट हो चाहे सुप्रीम कोर्ट हो, वो उसको डिटरमाइन करने में हेल्प करते हैं कि अगर मान लीजिए कोई स्टेट कोई लॉ बना रहा है तो उस वो लॉ जो है कितना वैलिड है कितना नहीं है, तो डीपीएसपी उस चीज़ को डिटरमाइन करने में जो है सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट की मदद करती है। डीपीएसपी जो है लेजिस्लेटिव या एग्जीक्यूटिव के फंक्शंस पे कोई भी लिमिट नहीं लगाती है। ठीक है, वहीं जैसे फंडामेंटल राइट्स था वो क्या करता है कि वो स्टेट पे लिमिट लगाता है, स्टेट की पावर को लिमिट करता है। लेकिन डीपीएसपी ऐसा कुछ नहीं करता। डीपीएसपी सिर्फ स्टेट के लिए एक गाइडलाइन है कि आप लोगों के लिए कोई भी लॉ बना रहे हैं या कोई भी पॉलिसी अगर आप फॉर्म कर रहे हैं तो आप डीपीएसपी को ध्यान में रखते हुए, उसके जो प्रिंसिपल्स हैं उसको ध्यान में रखते हुए ही पॉलिसी फॉर्म करेंगे। तो आर्टिकल 36 जो है वो स्टेट को डिफाइन करता है। जैसे आर्टिकल 12 था फंडामेंटल राइट में, उसी तरह आर्टिकल 36 जो है वो स्टेट की डिफिनीशन है।
आर्टिकल 37 कहता है कि it shall be duty of the state to include DPSP directives in their policies. ठीक है, तो आर्टिकल 37 कहता है कि जो स्टेट्स हैं वो क्या करेंगे, डीपीएसपी को ध्यान में रखते हुए ही अपनी जो पॉलिसीज़ हैं वो फॉर्म करेंगे। तो डीपीएसपी में हमको तीन तरह की जो आइडियोलॉजी है वो देखने को मिलती है। पहली है सोशलिस्ट आइडियोलॉजी, दूसरी है गांधीयन आइडियोलॉजी और तीसरी है लिबरल आइडियोलॉजी। तो इसे सोशलिस्ट पहले हम देखते हैं। तो आर्टिकल 38, तो आर्टिकल 38 जो है वो एक सोशल ऑर्डर क्रिएट करने की बात करता है ताकि लोगों का वेलफेयर हो सके, लोगों का भला हो सके। और ये कहता है कि जो स्टेट है वो इनकम, जो इनइक्वालिटीज़ हैं इनकम में, उसको मिनिमाइज़ करने की कोशिश करेगा और साथ ही साथ जो स्टेटस में जो इनइक्वालिटी है उसको ख़त्म करने की कोशिश करेगा। तो लोगों के जो इनकम में जो इनइक्वालिटी है उसको कम करने की बात करता है और साथ ही साथ जो लोगों का जो स्टेटस है उसमें जो इनइक्वालिटीज़ हैं उसको एलिमिनेट करने की बात करता है। और जो ये सेकंड पॉइंट है ये ऐड किया गया था फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट के द्वारा। ठीक है, फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट के द्वारा जो है इसको ऐड किया गया था। उसके बाद है आर्टिकल 39। तो आर्टिकल 39 जो है वो लाइवलीहुड फॉर ऑल की बात करता है और बात करता है कि equitable distribution of resources for common good, यानी जो भी रिसोर्सेज हैं उनका समान तरीके से सब में विभाजन या डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो किया जाएगा। किसी के पास जो है वेल्थ का कंसंट्रेशन नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि एक ही आदमी के पास जो है सारा का पैसा जा रहा है या सारा वेल्थ जो है वो इकट्ठा हो रहा है। और आर्टिकल 39 में ही आता है equal pay to men and women, यानी अगर महिला और पुरुष कोई सेम काम कर रहे हैं तो उन दोनों का जो वेतन है, जो सैलरी है, वो समान होनी चाहिए। और अगर कोई वर्कर या बच्चे कहीं काम कर रहे हैं तो उनके हेल्थ पे जो जहाँ वो काम कर रहे हैं उस कंपनी को जो है ध्यान देना चाहिए। Next, healthy development of children. ठीक है, तो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट के द्वारा इसमें ऐड किया गया कि हेल्दी डेवलपमेंट ऑफ चिल्ड्रन को लेकर के स्टेट जो है पॉलिसी फॉर्म करेगी। आर्टिकल 39 ए कहता है equal justice and free legal aid, इसको भी जो है फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट के द्वारा जो है ऐड किया गया था। आर्टिकल 41 राइट टू वर्क की बात करता है। ठीक है, राइट टू वर्क और राइट टू एजुकेशन। आर्टिकल 42 जो है वो बात करता है मैटरनिटी रिलीफ की, ह्यूमन कंडीशन फॉर वर्क, यानी जहाँ भी जो वर्कर्स वो कार्य कर रहे हैं तो वहाँ की जो कंडीशन है काम करने की वो अच्छी होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि वो हजार्डस केमिकल का यूज़ कर रहे हैं और कोई भी प्रोटेक्शन वगैरह वो नहीं यूज़ कर रहे हैं, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। और साथ ही साथ जो मैटरनिटी रिलीफ की बात है वो भी आर्टिकल 42 में है, यानी जो मातृत्व अवकाश होता है, जो महिलाएं जो प्रेग्नेंट होती हैं तो उनको काम के दौरान जो है वो छुट्टी दी जाती है। ठीक है, जिसको हम बोलते हैं सीसीएल यानी चाइल्ड केयर लीव, तो वो आर्टिकल 42 में आता है। उसके बाद है आर्टिकल 43। आर्टिकल 43 जो है social and culture opportunity for workers, decent standard of life. तो आर्टिकल 43 वर्कर्स को एक डिसेंट जो है स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ प्रोवाइड करने की बात करता है। आर्टिकल 43 ए जो है वो बात करता है participation of workers in industry management. Forty second amendment के थ्रू जो है इसको ऐड किया गया था आर्टिकल 43 ए को। आर्टिकल 47 न्यूट्रिशन और पब्लिक हेल्थ की बात करता है, nutrition and public health.
अब हम देखते हैं जो गांधीयन प्रिंसिपल्स है उसके बारे में। तो आर्टिकल 40 जो है वो विलेज पंचायत का गठन करने की बात करता है। Article 43 cottage industries, article 43 B जो है वो कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ की बात करता है कि आप जो है कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ जो है वो फॉर्म कर सकते हैं। आर्टिकल 46 एससी और एसटी के प्रमोशन की बात करता है, यानी जो गवर्नमेंट होगी वो एसटी और एससी के प्रमोशन को लेकर के जो है रूल्स फॉर्मुलेट करेगी। आर्टिकल 47 लिकर और इंटॉक्सिकेटिंग ड्रग्स के प्रोहिबिशन की बात करता है, यानी स्टेट ऐसा लॉ लाएगी जिससे लिकर को और इंटॉक्सिकेटिंग ड्रग्स को जो है रोका जा सके, बैन किया जा सके। आर्टिकल 48 जो है वो काउज के स्लॉटर की बैनिंग की बात करता है। अब हम बात करते हैं जो लिबरल प्रिंसिपल्स हैं उनके बारे में। तो आर्टिकल 44 में है यूनिफॉर्म सिविल कोड। आर्टिकल 45 में है provision for free and compulsory education for children till the age of 14 years, यानी 14 साल से जो कम बच्चे हैं उनको कंपलसरी एजुकेशन प्रोवाइड करना। 86 अमेंडमेंट 2002 में जो है इसको ऐड किया गया था। आर्टिकल 48 कहता है organisation of agriculture and animal husbandry. Article 48 eight जो है वो फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ को सेफगार्ड करने की बात करता है और इसको जो है फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट के थ्रू ऐड किया गया था। आर्टिकल 49 हमारे जो मॉन्यूमेंट्स और जो हिस्टोरिकल इंटरेस्ट हैं उनको प्रिजर्व या प्रोटेक्ट करने की बात करता है। आर्टिकल 50 जो है वो बात करता है कि जो जुडिशियरी है, हमारी जो न्यायपालिका है और जो एग्जीक्यूटिव है, जो कार्यपालिका है, दोनों को सेपरेट करने की बात करता है कि जुडिशियरी और एग्जीक्यूटिव जो हैं वो सेपरेट होने चाहिए, अलग होने चाहिए। आर्टिकल 51 जो है वो इंटरनेशनल पीस और सिक्योरिटी को प्रमोट करने की बात करता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि जो फंडामेंटल राइट्स हैं और जो डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स हैं, इनमें जो है सुप्रीम कोर्ट में कई बार डिबेट हुआ है, कई बार जो है कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिला है। जैसे पहला केस हुआ चंपकम दोराइराजन केस है ये 1951 का। इसमें कहा गया कि नहीं नहीं फंडामेंटल राइट जो है वो ज़्यादा पावरफुल है डीपीएसपी से, इसीलिए फंडामेंटल राइट्स को अमेंड किया जा सकता है। गोलकनाथ केस में कहा गया 1967 का ये केस था, इस केस में कहा गया कि फंडामेंटल राइट्स को अमेंड नहीं किया जा सकता डीपीएसपी के लिए। ठीक है, कहा गया कि डीपीएसपी के लिए आप फंडामेंटल राइट्स को अमेंड नहीं कर सकते। तो उसके बाद पार्लियामेंट में आया 25 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, जिसने आर्टिकल 31 सी जो है वो इंसर्ट किया और कहा कि अगर डीपीएसपी का 39 बी और 39 सी हमको अगर लागू करना है तो फंडामेंटल राइट को अमेंड किया जा सकता है और इसको कोर्ट में चैलेंज नहीं किया जा सकता। तो उसके बाद होता है केशवानंद भारती केस, और केशवानंद भारती केस में ये कहा जाता है कि ठीक है, डीपीएसपी के 39 बी और सी को इम्प्लीमेंट करने के लिए आप जो है फंडामेंटल राइट को अमेंड कर सकते हैं, लेकिन जो ये सेकंड प्रोविज़न है कि इसको कोर्ट में चैलेंज नहीं किया जा सकता, ये जो है बेसिक स्ट्रक्चर का वॉयलेशन है। तो इसको केशवानंद भारती केस में जो सेकंड प्रोविज़न है उसको कैंसिल कर दिया जाता है। उसके बाद मिनर्वा मिल्स केस हुआ 1980 में और कहा गया कि जो फंडामेंटल राइट है वो सुपीरियर है डीपीएसपी से, लेकिन जो डीपीएसपी का बी और 39 सी है उसके लिए उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए फंडामेंटल राइट का अगर मान लीजिए वायलेशन हो रहा है 14 और 19 का, तो उसको वायलेशन नहीं माना जाएगा। ठीक है, ये मिनर्वा मिल्स केस में जो है ये इसका जजमेंट निकला। उसके बाद पार्लियामेंट ने कहा कि जो फंडामेंटल राइट है वो डीपीएसपी से ज़्यादा सुप्रीम है और पार्लियामेंट जो है वो फंडामेंटल राइट्स को अमेंड कर सकती है डीपीएसपी के लिए। लेकिन फिर बाद में सुप्रीम कोर्ट द्वारा ये कहा गया कि फंडामेंटल राइट और डीपीएसपी, ये ऐसा नहीं है कि फंडामेंटल राइट जो है वो जस्टिसिएबल है तो ये ज़्यादा पावरफुल है, या डीपीएसपी नॉन जस्टिसिएबल है तो ये ज़्यादा, ये इसके पास कोई पावर नहीं है। बल्कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि फंडामेंटल राइट और डीपीएसपी ये एक दूसरे के दोनों पूरक हैं। ठीक है, ये दोनों इक्वल हैं, एक दूसरे के पूरक हैं। डीपीएसपी जो है एक डायरेक्शन है जो कि स्टेट को दी गई है कि आप पॉलिसी फॉर्म करिए तो इसको ध्यान में रख के फॉर्म करिए। वहीं डीपीएसपी के हेल्प से ही जो कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी है लॉ की उसको डिटरमाइन करती है सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट। ठीक है, और फंडामेंटल राइट जो है वो क्या है, वो बेसिक फीचर है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का। तो फंडामेंटल राइट और डीपीएसपी दोनों जो हैं वो एक दूसरे के पूरक हैं, ये कहा गया सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। नेक्स्ट हम बात करते हैं फंडामेंटल ड्यूटीज़ के बारे में। तो देखिए, फंडामेंटल ड्यूटीज़ यानी हमारा जो मौलिक कर्तव्य है, तो part four A of the constitution में आता है, आर्टिकल 51 ए में है और फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट के थ्रू इसको ऐड किया गया था। जब हमारा संविधान बन के तैयार हुआ था तो उस टाइम फंडामेंटल ड्यूटीज़ का कोई कॉन्सेप्ट नहीं था हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, लेकिन बाद में फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट हुआ 1976 में और फंडामेंटल ड्यूटीज़ को आर्टिकल 51 ए में पार्ट फोर ए में इसको ऐड किया गया। और फंडामेंटल ड्यूटी जो है वो यूएसएसआर के कॉन्स्टिट्यूशन से इंस्पायर है। जापान के कॉन्स्टिट्यूशन के पास भी जो है फंडामेंटल ड्यूटी का कॉन्सेप्ट है। 1976 में जो है स्वर्ण सिंह कमेटी का गठन किया गया था और इस कमेटी ने रिकमेंड किया था फंडामेंटल ड्यूटीज़ को इनकॉर्पोरेट करने के लिए कॉन्स्टिट्यूशन में। 1999 में वर्मा कमेटी का गठन किया गया और इसने जो है कहा कि फंडामेंटल ड्यूटीज़ को लीगलाइज करना चाहिए, यानी फंडामेंटल ड्यूटी अगर कोई फॉलो नहीं करता है तो उसके ऊपर पेनल्टी या चार्ज लगाए जाने चाहिए। तो स्वर्ण सिंह कमेटी की रिकमेंडेशन तो जो है ले ली गई, लेकिन वर्मा सिंह कमेटी की जो वर्मा कमेटी थी उसकी रिकमेंडेशन नहीं मानी गई और फंडामेंटल ड्यूटी को लीगलाइज नहीं किया गया। जब फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट हुआ 1976 में तो उस टाइम सिर्फ 10 फंडामेंटल ड्यूटीज़ थी और जो ग्यारहवीं ड्यूटी है 86 अमेंडमेंट 2002 में ऐड किया गया, जिसमें माता पिता का यह कर्तव्य होगा कि वो 14 साल से कम उम्र के बच्चों को जो है कंपलसरी एजुकेशन वो प्रोवाइड करें। ठीक है, तो जो इलेवेंथ ड्यूटी थी वो कब ऐड किया गया, तो एटी सिक्स अमेंडमेंट 2002 में जो है इलेवेंथ ड्यूटी फंडामेंटल ड्यूटीज़ में ऐड की गई। फंडामेंटल ड्यूटीज़ जो हैं वो सिर्फ सिटीजन्स के लिए हैं, नॉन सिटीजन्स के लिए नहीं है और ये नॉट जस्टिसिएबल है। ठीक है, बिल्कुल डीपीएसपी की तरह नॉट जस्टिसिएबल है और इसमें कोई भी लीगल सैंक्शन नहीं है, यानी कि अगर आप इसको फॉलो नहीं भी करते हैं इसके ऊपर आपके ऊपर जो है क्रिमिनल चार्ज या कोई भी पेनाल्टी वगैरह नहीं लगाई जाएगी। ठीक है, तो ये नॉट जस्टिसिएबल है और लीगल सैंक्शंस इस पर नहीं है। तो फंडामेंटल ड्यूटीज़ को इन्फोर्स कराने के लिए कोई भी लेजिस्लेटिव प्रोसेस या कोई भी ऐसा लॉ नहीं बनाया गया है जिसके थ्रू आपको पेनाल्टी लगाई जा सके। पहली ड्यूटी है कि हम अपने नेशनल फ्लैग और नेशनल एंथम की रिस्पेक्ट करेंगे।
दूसरी ड्यूटी है कि जो नोबल आइडियल्स हैं, यानी जो हमारे फ्रीडम फाइटर्स द्वारा दिए गए जो नोबल आइडियल्स हैं उनको हम फॉलो करेंगे। यूनिटी और इंटीग्रिटी इंडिया की हम मेंटेन करेंगे, प्रोटेक्ट करेंगे, अपनी कंट्री को डिफेंड करेंगे और जो एक भ्रातृत्व की भावना है, ठीक है, ब्रदरहुड की जो भावना है उसको हम प्रमोट करेंगे। अपने रिच हेरिटेज को हम प्रिजर्व करेंगे, प्रोटेक्ट करेंगे, इन्वायरमेंट को हम प्रोटेक्ट करेंगे और इम्प्रूव करेंगे। अगली ड्यूटी है कि जो साइंटिफिक टेम्पर और ह्यूमनिज्म, यानी साइंस और टेक्नोलॉजी के फील्ड में हम वर्क करेंगे और अपने आप को डेवलप करने की कोशिश करेंगे और जो पब्लिक प्रॉपर्टी है उसको हम सेफगार्ड करेंगे और सभी स्फीयर्स में हम एक्सेलेंस की तरफ बढ़ने की कोशिश करेंगे। लास्ट है चाइल्ड एजुकेशन की बात करता है। चौदह साल से जो कम उम्र के बच्चे हैं, छः से चौदह के बीच के बच्चे हैं, उनको फ्री और कंपलसरी एजुकेशन जो है वो प्रोवाइड किया जाएगा। नेक्स्ट टॉपिक है दोस्तों हमारा अमेंडमेंट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। इसको हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। Thank you and thanks for watching.